Hi friends, welcome back to my channel V beauty art and ideas channel में स्वागत है आपका। तो इसे कैसे कट करना है मैंने पहले वीडियो में बताई हूँ, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी हूँ। इस तरह से हमें कट कर लेना है और इस साइड में हमें स्टिच करना है, इस साइड में नहीं करना है। इस साइड में स्टिच करके ले लेंगे। इन दोनों पीसेस को जॉइंट करके इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इसे स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने स्टिच करके ले ली हूँ और डोरी को भी आपने कोई भी एक साइड में हाफ इंच जितना क्रॉस में और थोड़ी सी जाड़ी में स्टिच करके ले लेना है। और यहाँ पे हम सुई ले लेंगे और सुई से यहाँ पे हम नॉट डाल देंगे एक से दो, और सुई की उल्टी साइड इस तरह से डाल के हमें बाहर निकालना है। डोरी सबको पलटने आता है तो इसलिए मैं यहाँ पे फास्ट में दिखा रही हूँ। डोरी के कॉर्नर्स में धागा निकलता है, बट मेरे यहाँ पे कॉर्नर है तो मैं यहाँ पे नहीं ये करूँगी, सेट नहीं करूँगी। आगे आपको मैं वीडियो में बताई हूँ कि इसके कॉर्नर्स को कैसे सेट कर लेना है, आगे आपको पता चल जाएगा। तो एक्स्ट्रा थ्रेड को हम कट कर लेंगे, इसे साइड में रख लेते हैं इस डोरी को अभी। तो यहाँ पे मैंने स्टिच करके ले ली हूँ और इस साइड में ओपन है तो इसे सीधा कर लेंगे अच्छे से और इसके कॉर्नर्स निकाल लेंगे हम अच्छे से। अगर कॉर्नर इतना नीटली नहीं निकालेंगे तब भी चल जाएगा। अब इन क्लॉथ के छोटे छोटे पीसेस को इस तरह से अंदर रख के हम अच्छे से इसे सेट कर लेंगे। और यहाँ पे हम सुई ले लेते हैं, सुई को अंदर से बाहर निकालना है इस तरह से। और यहाँ पे आपको बहुत सादी सिलाई करके ले लेना है। आप वीडियो में देख सकते हो मैं कैसे स्टिच कर रही हूँ। इस तरह से हमें सिंपल स्टिच करके ले लेना है पूरा राउंड में। अब हम थ्रेड को इस तरह से खींचेंगे तो यहाँ पे चुनर बन जाएगा। अब हम इसे स्टिच करके ले लेंगे। मेरे डोरी के कॉर्नर पे थ्रेड नहीं निकलता है तो हम इस तरह से सुई को बाहर निकालेंगे। अगर आपके इस कॉर्नर पे थ्रेड निकलता है तो मैं साइड में दिखाई हूँ कि इसे कैसे सेट करना है। अब हम इसे डोरी के अंदर इस तरह से अच्छे से सेट कर लेंगे। इस तरह से सेट करने के बाद अब यहाँ पे हम इसे इस तरह से राउंड स्टिच करके ले लेंगे, नॉर्मल स्टिच। आप चाहे तो यहाँ पे भी मशीन पे स्टिच करके ले सकते हो। तो मैं यहाँ पे राउंड स्टिच करके ले लेती हूँ। यहाँ पे मैं नॉट डाल दूँगी एक से दो। मेरे पास कुछ मोती है तो मोतियों को मैं इस तरह से सुई में पुरो लूँगी।
यहाँ पे मोतियों को हम इस तरह से राउंड घुमा के देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक मोती कम है तो मैं एक मोती पुरो के ले लूँगी। फिर से एक बार हम चेक कर लेंगे। यहाँ पे एक मोती ज़्यादा हो रही है, इसे निकाल देंगे हम। अब मैं इस सुई को इस तरह से साइड से निकालूंगी और इसे अच्छे से टाइटली हम थ्रेड को खींच लेंगे ताकि सारे मोती सेट हो जाए। अब इन मोतियों को सबको मैं अच्छे से पुरो के ले लूँगी। आप चाहे तो एक एक मोती भी पुरो सकते हैं। ये जो मैं स्टिच डाल रही हूँ, ये स्टिच बाहर नहीं दिखाई देगी, ये मोतियों के बीच में आएगा। इस तरह से मैं इसे स्टिच करके ले लेती हूँ। अब यहाँ पे मैं नॉट डाल दे रही हूँ। ये नॉट भी मोतियों के बीच में आएगी, दिखाई नहीं देगा। अब एक्स्ट्रा थ्रेड को हम कट करके निकाल देंगे। इसे साइड में कर लेते हैं। हम एक मोती को पुरो लेंगे, जहाँ पे हमने नॉट डाला था वहाँ से फिर से एक बार सुई को निकालेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे एक मोती पे नॉट बन जाएगी और इस इस तरह से हमें सुई को अंदर से मोती के साइड, कोई भी एक साइड से आपको बाहर निकाल लेना है इस तरह से और इसे इस तरह से सेट कर लेना है। अच्छे से हम इसे सेट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे इस तरह से प्रेस करके भी सेट कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं फिर से नॉट डालूंगी। ये भी नॉट मोतियों के बीच में आएगी, तो हमारी जो नॉट है वो बाहर नहीं दिखाई देगी। एक से दो नॉट डाल देते हैं और एक्स्ट्रा थ्रेड को हम कट कर देंगे। तो फ्रेंड्स फाइनल ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा, आप देख सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकॉन क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर देना फ्रेंड्स। इससे मैं जो भी नई वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। तो फिर नई वीडियो के साथ फिर जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।